है गाइस वल्कम बाग तो यूट्यूब चैनल इस रेव डुस्ट्रोक सो आज इसकी फर्स सर्विसिंग हो गई है उन्होंने कोई भी पार्ट्स या फिर कोई भी ओल चेंज नहीं किया गया है इसमें बस उन्होंने सिर्फ चेक किया है और सौफ्ट्वर अप्ग्रेड किया क कीया का और इन्होंने यह बताया है कि अभी सौफ्ट्वेर अब्डेड करने के बार आप यहां पर देखेंगे कि 000 यह है और यहां पर 00 पर जैसे जैसे हम रून करेंगे तो वैसे वैसे वो उपने को माइलेज दिखारगा कि कितना है तो इसमें आता है बार कि ओवराल तो स सर्विशिंग अच्छी थी लेकिन जो से मैनेजमेंट है इस नोट सो गूड ठीक से इतना सर्विशिंग भी नहीं करते हैं जो जो पॉइंट चेक करने देवाबस कर देते हैं वास कर देते हैं थोड़ा इंटिरियर वाक्यूम क्लीन कर देते हैं और दाट सिट दन फॉर यह नाथिंग एल्स कोई पार्ट चेंज नहीं होता है कोई रिप्लेस नहीं होता है या फिर कोई ओई चेंज नहीं होता है जो भी होता वो भी सेकंड सेर्विश में होता है अभी हम इसे आ रहा देगे अभी यह आगे देगे 3.6 मालेज हो अब इसे नॉर्मल में ही चलाएंग यह सॉंड जिस्टम भी इसका आगे की तरफी फोकस है इसका जो भी साउड सिस्टम है पीछे की तरफ कोई भी इतना साउंड आता नहीं है अगर अगर अपने पीछे में साउंड चीए तो हमें अगर हमें पीछे में साउंड चीए तो हमें उसको सैटिंग करके उसकी फोजीशन थोड़ी बैक में रखेंगे तब जाके वह बालेंस हो जाएगा आगे भी विगोज इन्होंने बुलाए कि आगे में कम से कम पांच स्पीकर है यह एक यह दू और वो दो चार और बीच में एक इसके स्पीकर है यहां पर एक यहां पर तो अवराल एक्सपीरेंस वास नोट सो बाद नोट सो गूड इट वास ओके गाड़ी तो चलती अच्छे से बड़ एक ही चीज़ का माइलेज का उन लेकिन उन्होंने भी बोला है कि सॉट्वेर अपग्रेड किया है तो हम भी हम इसको चला के देखेंगे कि कैसा है सीटी में भी चलाएंगे और हैवेज में भी चलाएंगे कि कितना माइलेज दे रहा तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और अपडेट रहना पहलेगा ठीक है तो आज से के व्लॉग में इतना ही था तो मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तिल दान टेक केप बाइब बाइब